दूस्तू लगातर कमेंट्स में आ रही धिमांट को देखते हुए खास तोर पर आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ कुछ ऐसे गैजट जिनका इस्तेमाल आप अपनी बाइक के साथ कर सकते हैं कुछ ऐसे गैजट जो कि आपकी बाइक की सेफटी के साथ साथ आपकी सेफटी के लिए बहुत जादा इंपोर्टेंट होने वाले हैं तो काफी जादा मज़ेदार होने वाली है आज की ये वीडियो लेके उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा की चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को एकदम आखरी तक देखते रहेगा तो 12 गैजट की सीरीज की शुरुआत करते हैं नमबर 12 के साथ दोस्तो बात हो रही हो बाइक गैजट्स की तो उनकी सिक्यूर्टी काफी ज़्यादा इंपोर्टेंट होती है अब आप कहेंगे कि लॉक तो आप सभी की गाड़ियों में होते हैं लेकिन उससे पहले आप इस क्लिप को जड़ा ध्यान से देखिए कि उसमें किस तरीके से चोर आपके हैंडल लॉक को तोड़ कर बड़ी अराम से आपकी बाइक लेकर फरार हो जाता है तो इस क्लिप को देखकर आपको विश्वास हो गया होगा कि जो गाड़ी के लॉक्स होते हैं वो कता ही रिलाइबल नहीं होते तो अगर आप चाहें तो ट्राइ कर सकते हैं इस तरीके के छोटे से गैजट को जो की बहुत ही खास रहेगा क्योंकि ये आपकी गाड़ी के हैंडल को नहीं बलकि उसनी पूरी ग्रिप को ही लॉक कर देता है यानि कि अगर आपको कोई हैंडल लॉक तोड़ भी ले तो फिर भी वो कहीं बाइक को नहीं ले जा सकता तो कमाल का रहता है ये गैजट जो की काफी ज़्यादा जरूरी होता है वहीं इसकी कीमत भी कुछ खास नहीं होती है तो अगर आप अपनी गाड़ी को बचाना चाहते हैं तो फ्राइ करिएगा इस तरीके के गैजट को इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं दोस्तो आज कर अगर आप किसी ऐसी ट्रिप पर जाते हैं जिसमें आपको बहुत ज़्यादा समय लगने वाला हो तो आपको अपना पानी अपने साथ ही रखना चाहिए नॉर्मली तो इसके लिए वाटर बॉटल का इस्तेमाल किया जा सकता है लेकिन कहीं न कहीं उसकी अपनी एक लिमिटेशन होती हैं आप दो या चार से ज़्यादा बॉटल कैरी नहीं कर सकते हैं आपको काफी ज़्यादा वेटेट पील होगा साथ ही इसमें हीट इंसलेशन मैटेरियल से इसे बनाया गया है जिससे कि पूरी हीट को रिफलेक्ट करता है और बची-खुची हीट को ट्रांसफर कर देता है बैक के अधर हिस्तों पर जिससे कि आपका पानी ज़्यादा से ज़्यादा देर तक ठंडा रह सके तो कमाल कर रहता है इस गैजट के लिए एक लाइक तो बनता ही बनता है दोस्तों राइडिंग करते समय मुबाइल फोन पर बात करना कहीं न कहीं सेफ नहीं होता है लेकिन इसके बाबजूद भी अगर आप ग्रूप में राइडिंग पर निकले हो तो आपको कम्यूनिकेशन बनाया रखना पड़ता है इसके लिए आप चाहे तो ट्राइग कर सक का जो कि एक मैस इंटर कॉम की तरह आपकी मदद करेगा दोस्तों यह एक ऐसी चोटी सी डेवाइस होती है जिसे आप हेलमट के बाहर की तरफ से लगा सकते हैं इसमें एक छोटा समाइक और एक स्पीकर इंवेड होता है जिसे कि आप अपने साती राइडर्स के साथ दोस्तों बाइक चलाते समय जैसे ही आप ब्रैक लगाते हैं तो आपकी गारी की पीछे की लाइटें जलने लगती हैं लेकिन कभी-कभी फिर भी लोगों का ध्यान इस पर नहीं जाता क्योंकि वो नीचे की तरफ होती है लेकिन अगर आप अपने आपको रोड पर और भी ज्यादा विजिबल बनाना चाहती हो तो इस्तेमाल कर सकते हैं इस तरीके की गैजट को यह ऐसी लाइटिंग्स होती हैं जिने आप अपने हेलमेट पर लगा सकते हैं और जैसे ही आप गारी में ब्रेक्स एपलाई करेंगे तो यह फौरण इलिमिनेट हो जाती है जो की बह और जैसे ही आप गारी भीवी करते हैं तो यह फौरण जलने लगती हैं नमबर 8 क्रॉस हेलमेट दोस्तो हेलमेट तो भी तक आपने काफी सारे इस्तेमाल किया होंगे लेकिन यह हेलमेट देखके आपको वाकई काफी ज्यादा अचंबा होने वाला है क्योंकि इसकी वज़ करता है आपके सामने लगी एक चोटे से ग्लास पर जिसे कि आप गाड़ी चलाते समय अपने पीछे भी नजर रख सकते हैं और वहीं दोस्तों इसमें बगल की तरफ एक टच सेंस्टिव पैनल लगा होता है जिसे कि आप टच करके कंट्रोल कर सकते हैं म्यूजिक बगैरा क बहीं कॉल उठाने में भी ये आपकी मदद करेगा जिसे कि आप राइडिंग करते करते कॉलिंग का भी मज़ा ले सकते हैं तो कमाल करेता है इस तरीके का हेलमेट आप भी चाहे तो इससे ट्राइग करके देख सकते हैं दोस्तो नविगेशन की जरुवत बहुत ज़्यादा पड़ती है अगर आप एक राइडर हों लेकिन अगर आप बार बार मोबाइल फोन को निकाल कर खुद को नविगेट करेंगे तो शायद आपको काफी ज़्यादा प्रॉबलम आएगी तो ऐसे में आप चाहे तो ट्रा नहीं पड़ती इस तरीके का गैजट राइजर्स और डिलीवरी मैंस के लिए काफी ज़्यादा मज़ेदार रहेगा जिससे कि वो अपना समय भी बचा सकते हैं तो अगर आपकी जान में भी कोई ऐसा व्यक्ति हो तो उससे ये वीडियो शेयर जरूर से करिएगा दोस्तो बहुत से बाइकर से ऐसे होते हैं जिने की अपनी बाइक से ज़्यादा हेलमेट से प्यार होता है वो अपने हेलमेट में ज़रा भी स्कैच नहीं आने देते और उसमें तरह दरीके की स्टीकर्स का इस्तेमाल करती हैं तो अगर आपके साथ भी कुछ ऐसा ही सीन हो तो ये गैजट आपको काफी ज़्यादा इंट्रेस्टिंग लगने वाला है क्योंकि ये कुछ ऐसी लाइटिंग्स होती हैं जिने आप अपने हेलमेट पर अपलाई कर सकते हैं जिसके बाद आपका हेलमेट देखने में और भी ज़्यादा ट्रमाटिक लगेगा रात के समय में आपका हेलमेट बहुत दूर से विजबल होगा और साथ ये देखने में भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा जिससे कि लोग एक बार तो आपके हेलमेट के बारे में पूछेंगे ही तो अगर आपको ये लाइटिंग्स पसंद आ रही हो तो फटा-फट चैनल को स इतनी ज़्यादा दिक्कत करते हैं राइडिंग करते वक्त क्योंकि हेलमेट के अंदर से इन्हें लगाना थोड़ा सा मुश्किल होता है और कहीं न कहीं ये कानों में भी बहुत ज़्यादा गरने लगते हैं इसी प्रॉब्लम को देखते हुए खास तोर पर बनाया गया है ये गैजट जो कि आप अपने हेलमेट के ऊपर इस्तिमाल कर पाएंगे ये कंडेक्शन टेक्नलोजी का इस्तिमाल करता है आउडियो ट्रांस्मिशन के लिए बस आप इसे अपने हेलमेट के ऊपर लगाईए और म्यूजिक का मजा लीजे इसे आप किसी भी तरीके के हेलमे जैकेट दोस्तों जैकेट का इस्तेवाल करने वाले लोगों के लिए राइडिंग के लिए स्पेशल प्रपस बनाई के है ये जैकेट जो की बहुत ही ज़्यादा देखने में कमाल की लगती है हलाकि इसे क्लासिकल लुप दिया है एकड़म ब्लैक कलर में जिससे कि देखने में बहुत ही जादा बहतरीन लगे लेकिन इसमें अलग-अलग तरीके के LED लाइट्स लगी होती है जो की सेफटी परफस आपके काम आएंगे इसमें आगे की तरफ वाइट कलर के LED लगी होती है और साथी बैक पर रेड कलर के LED लगी होती है जिससे कि आप जब भी राइट कर रहे होंगे तो आप दूर से विस्बल होंगे किसी के लिए भी साथ ही दोस्तो ये एक दब अलग टाइब की जैकेट होती है जिसे आप जब पहन के निकलेंगे तो लोग आपकी तरफ एक बर जरूर से देखेंगे तो फैशन की दुनिया में इस तरह की जैकेट तो कमाल की रहती ही है लेकिन राइडर्स को ये खासा पसंद आने वाली है दोस्तो अगर आप अपने पुराने हेलमेट को ही अपग्रेट करना चाहते ही तो इस्तेमाल कर सकते हैं इस तरह के की गैजट को ये काफी जैदा कमाल कर रहता है क्योंकि नॉर्मल हेलमेट को अपग्रेट करके वो सारे फीचर्स दे देता है जो कि आपको आज कल के आने वाले स्मार्ट हेलमेट में देखने को मिलते हैं यह आपके helmet में आगे की तरफ एक hood display की तरह काम करता है जिसमें आप navigation सम्मधित काफी सारी help ले सकते हैं वहीं दोस्तो इसका इस्तेमाल आप अपने mobile phone की notification को देखने के लिए भी कर पाएंगे जो कि एक कमाल का feature रहेगा इसका तो अगर आपका budget थोड़ा सीमी तो या फिर आप helmet बदल बदल कर try करते हैं तो इस तरीके की छोटी से gadget से आप आसानी से इसका इस्तेमाल किसी भी helmet के साथ कर पाएंगे दोस्तो कार के अंदर mobile phone को चार्ज करने के लिए आपको एक charging point दे रखा होता है लेकिन bike में ऐसा कोई option नहीं होता आपने अपसर delivery man's या फिर riders को देखा होगा अलग से power bank को carry करते हुए क्योंकि उनको अपने mobile phone को लगातार on रखना पड़ता है इसके लिए कहीं न कहीं उनके लिए power source एक बड़ी problem बनता है जिसे दूर कर सकते हैं वो इस तरीके की gadget के इस्तेमाल से साथ ही आपको power bank वगेरा को भी carry करने की कोई जरुवत नहीं पड़ेगी तो riders को ये gadget काफी ज़्यादा पसंद आने वाला है तो दोस्तो bikes के साथ इस्तेमाल होने वाले काफी सारे gadgets को आपने देखा होगा लेकिन बात number one की हो तो कुछ ना कुछ खास तो बनता ही है लेकिन उसको दिखाने से पहले मैं फटा-फट आपसे request करूँगा कि चैनल को subscribe करिएगा वीडियो पसंद आए तो इसे like करना बिल्कुल मत भूलेगा वही अगर आप इनमें से दिखाएगा किसी भी gadget को खरीदना चाहते हैं या फिर खीमत के बारे में जाना चाहते हैं तो description box में आपको इनके links देखने को मिल जाएंगे फिलाल चलते हैं देखते हैं कि कौन रहता है इस list के number one पर दोस्तो बाइक राइडिंग करते समय मुबाइल फोन का इस्तेमाल करना काफी ज़्यादा घातक साबित हो सकता है लेकिन अगर आप फिर भी अपने मुबाइल फोन पर नज़र रखना चाहते हैं जिससे कि आपकी important notification या फिर calls मिस ना हो तो इस्तेमाल कर सकते हैं सेंसन की तरफ से आने वाले इस तरीके की gadget को जो कि कास्ट वाइक राइडर्स की safety को ध्यान में रखते हुए बनाएंगे हैं दोस्तो ये एक ऐसी shield होती है जिसे कि आप अपनी गाड़ी में लगा सकते हैं पटापट वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके हमें इंकरेज जरूर करिएगा तब तक कि लिए नमस्कार दोस्तों जैहिंग